हेलो, कैसे हैं आप लोग? गुड मॉर्निंग बच्चों, welcome to my YouTube channel bestapproach। बच्चों ये रिवीजन सीरीज का अगला, अ, you know set of, uh, 4 questions है जिसमें हम कॉम्प्लेक्स के आज क्वेश्चंस करेंगे। बच्चों Complex number बहुत इंपॉर्टेंट और कई बच्चों को ये बहुत डिफिकल्ट भी लगता है। एक्चुअली Complex number डिफिकल्ट होने का रीज़न ये है कि इसमें ज्योमेट्री भी बात बहुत अच्छी आती है, यानी कि स्ट्रेट लाइन, सर्कल, पैराबोला भी कई बार, एलिप्स, हाइपरबोला ये सब भी आ जाता है। इसके अलावा इसमें क्वाड्रेटिक भी आ जाता है, ट्रिग्नोमेट्री भी अच्छा खासा आता है और, और भी बहुत सारी चीज़ें, मतलब सीक्वेंस सीरीज भी, तो इसमें सब कुछ मतलब you know mix up हो जाता है एक्चुअली। और ट्रिग्नोमेट्री बहुत तगड़ी आती है, ऐसा नहीं हल्की फुल्की ट्रिग्नोमेट्री आती, काफ़ी डिसेंट ट्रिग्नोमेट्री मुझे लगता है उसका एप्लीकेशन इसके अंदर है। तो स्ट्रेट लाइन, सर्कल मिला के ट्रिग्नोमेट्री, क्वाड्रेटिक, सीक्वेंस सीरीज, तो इतने सारे एप्लीकेशंस जब एक ही जगह पर होते हैं, एक ही you know एक ही जगह पर होंगे तो थोड़ा सा दिमाग में थोड़ा सा टेंशन वेंशन भी होती है ना। पर ठीक है, अगर अपन ठीक से रिवाइज करें तो मुझे नहीं लगता कि आप बहुत सारी चीज़ें आप रिकॉल कर लेंगे तो काफ़ी कंफर्टेबल भी हो जाएंगे। तो जो स्टार्ट करते हैं, तो my name is Manoj Chauhan and I am top educator on UNACADEMY Plus platform, mentor of all India first rank, twelfth rank and twenty fourth, BTech from IIT Delhi and known for bestapproach to advance questions. आज का Complex number का सेशन बहुत अच्छा होने वाला है। अ, आगे बढ़ो बच्चों, IIT-JEE स्पेशल प्राइस ऑफर आ गया है जिसमें 64% ऑफ मिल रहा है आपको IIT-JEE सब्सक्रिप्शन पर। बच्चों जैसे प्लस का 3 मंथ्स का सब्सक्रिप्शन है तो वो आपको इतने का मिल रहा है, ठीक है। तो आप चेकआउट कर लेना। अपना कोर्स का ड्यूरेशन, अपना जो सब्सक्रिप्शन का जो टेन्योर है, जो, अ, समय है, वो आपको खुद अपने iit advance के एग्जाम के हिसाब से डिसाइड करना होगा। जैसे अगर कोई 2023 एस्पिरेंट है तो advance का एग्जाम उसका 6-7 महीने आगे, तो उसके लिए, अ, 9 मंथ वाला ठीक रहेगा। अगर कोई 2 साल की तैयारी कर रहा है या 11th में, तो 11th वाले के लिए 18 महीने काफ़ी सही रहेगा, ठीक है ना। बच्चों एनरोल इन अपकमिंग बैचेस, जैसे ऑल स्टार क्रैश कोर्स आ रहा है jeemains 2023 के लिए, ये स्टार्ट हो रहा है 24 नवंबर को। बैच में बच्चों आपको 3 महीने का क्रैश कोर्स है जो 2023 के एस्पिरेंट्स हैं, JEE mains with all IIT JEE top educators from unacademy, ये आपको पढ़ाएंगे। Early growth batch JEE mains and advance 2025, बच्चों ये 24 नवंबर को स्टार्ट हो रहा है। बैच के हाईलाइट्स हैं कि start early and be a step ahead in your JEE preparation. जितना जल्दी आप क्वेश्चंस को सॉल्व करना स्टार्ट करेंगे जो जेईई के अंदर आते हैं, उतना ही बाकी कंपटीशन से आप आगे बढ़ेंगे। बच्चों IIT-JEE के ऑल स्टार बैच में ये सभी टीचर्स आपको क्लासेस आपकी लेंगे, है ना। बच्चों स्टार्ट करते हैं। Complex number बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर, रिवीजन पे बहुत अच्छे से ध्यान देना। Z1 Z2 भी complex number with mod Z1 mod Z2 1 है, यानी कि यूनिमॉड्यूलर है। यूनिमॉड्यूलर पता होगा आपको, mod 1। Prove that mod of Z1 plus 1 plus mod of Z2 plus 1 plus mod of Z1 Z2 plus 1 is greater than equal to 2, है ना। बहुत ही बढ़िया सवाल, अच्छा सवाल है, है? Okay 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 okay.
तो इसमें ऐसा कर सकते हैं, जैसे मान लो मैं किसी एक को इसके साथ कंबाइन करता हूँ, है ना, तो मुझे एक ट्राइंगल इनइक्वालिटी याद है कि mod of z one plus z two, ठीक है, ये आपका क्या होता है, less than equal to mod of z one plus mod of z two, है ना, ऐसा होता है। और ग्रेटर देन इक्वल टू होता है आपका mod of mod of z one minus mod of z two, ठीक है ना। ये चीज़ ट्राइंगल की ये, ये दो साइड्स का सम, ये थर्ड साइड से बड़ा, और थर्ड साइड जो है वो आपके दो साइड के डिफरेंस से बड़ा होता है, ठीक है, ये लिखा हुआ है। तो मैं ये सोच रहा हूँ ये चीज़ अप्लाई करूँ, जैसे ये दो हैं, ये दो नंबर है, इनमें अप्लाई करूँ, पर मैं इनमें अप्लाई करूँगा तो इस एज इट इज़ अप्लाई करूँगा तो कोई फ़ायदा नहीं है। पर हाँ, अगर मैं किसी एक, क्योंकि मॉड ऑफ जेड जो है क्या होता है, मॉड ऑफ माइनस जेड और मॉड ऑफ जेड सेम होते हैं, ठीक है। तो मैं क्या कहता हूँ कि अगर अपन इसका नेगेटिव रख दें, है ना, यानी कि मैं लिख रहा हूँ mod of z two minus mod z two minus one plus mod of z one z two plus one, मान लो ये लिखा है, तो ये दो वेक्टर्स के मॉड का सम है, तो ये क्या होगा, ग्रेटर देन इक्वल टू होगा किससे, मॉड ऑफ इन दोनों का सम, ठीक है ना। तो इन दोनों को जोड़ देते हैं अंदर, है ना, z one plus z two, तो वन और माइनस वन कट जाएगा, और कितना आएगा, z one z two minus z two, ठीक है। फिर बच्चों आपका यहाँ पर क्या आएगा, जेड टू यहाँ सेपरेट आएगा और जेड वन माइनस वन आएगा, ऐसा आएगा। फिर बच्चों ये आ जाएगा mod of z one z two कितना होता है, mod of z one mod of z two, ठीक है, ऐसा आएगा। मॉड ऑफ जेड टू पहले ही पता है वन है, तो ये कितना आ जाएगा, जेड वन माइनस वन आ जाएगा, ठीक है। अब आपको पता ही है जेड वन माइनस वन और वन माइनस जेड वन एक ही चीज़ है, तो ये आ जाएगा वन माइनस जेड वन का, ठीक, ओके। तो अब तक बच्चों क्या हो चुका है, अब तक ये हो चुका है कि ये जो नंबर है, मैं ये प्रूव कर चुका हूँ, मान लो ये अल्फा है, तो मैं प्रूव कर चुका हूँ कि alpha greater than equal to this है, ठीक। अल्फा जो Complex नंबर है वो mod of one minus z one से बड़ा है, ठीक है, this is greater than equal to this. अब बच्चों मेरा कुल मिला के था ये बीटा था, तो मुझे प्रूव करना था alpha plus beta greater than equal to blah blah blah. तो ठीक है, तो लिखते हैं अपन अल्फा प्लस बीटा लिखते हैं। तो one minus mod of one minus z one plus mod of पहला वाला फिगर बीटा क्या है, वन प्लस जेड वन है ना, इसके बारे में मुझे प्रूव करना है, ठीक है, ओके ओके। तो बच्चों अगेन वही ट्रायंगल इनइक्वालिटी, दो का मॉड लिखा है, दो का मॉड लिखा है, जिसका मॉड जिसका मॉड, इनके sum greater than equal to होगा। इन दोनों का सम कितना आ रहा है बच्चों, टू ही आ रहा है, ओहो टू का मॉड तो कितना आ जाएगा, टू आ जाएगा, ओके। तो ये तो पहले से ही था, वन प्लस जेड वन तो वहां पर था, ये बीटा, बीटा था, ठीक है, प्लस बच्चों जो अल्फा है, alpha greater than equal to ये है, ठीक है। तो इसको क्या बोल दूं मैं, इसको गामा बोल दूं, तो मैंने प्रूव कर दिया कि alpha plus gamma, gamma alpha plus gamma मैंने प्रूव कर दिया, अल्फा प्लस गामा मैंने प्रूव कर दिया टू या टू से बड़ा है। और अभी थोड़ी देर पहले प्रूव किया था कि ये जो अल्फा था, मैं नाम गलत लिख दिया एक्चुअली, नाम गलत लिख दिया एक्चुअली, कुछ बीटा था, कुछ अल्फा था, कुछ गामा था, नाम इधर से दिख नहीं रहा एक्चुअली ना। तो वन माइनस जेड वन का मॉड, वन प्लस जेड वन का मॉड, टू या टू से बड़ा तो प्रूव हो गया। वन प्लस जेड वन क्या था, वन प्लस जेड वन था बीटा, ये बीटा है, ठीक है। और अल्फा किसको माना था, इस पूरे एक्सप्रेशन को माना था, alpha greater than equal to, इसको गामा बोल देता हूँ, तो गामा बोल रखा था, alpha greater than equal to gamma है। ये मैंने मैंने क्या प्रूव किया, गामा प्लस बीटा, ठीक है। और गामा स्वयं क्या है, अल्फा से छोटा, गामा स्वयं क्या है, अल्फा से छोटा, बीटा तो बीटा ही है। तो बच्चों ये नंबर आपका टू से बड़ा, ये नंबर ऑब्वियसली इससे बड़ा, क्योंकि मैं प्रूव कर चुका हूं कि अल्फा जो है वो गामा से बड़ा है ना, प्रूव किया ना मैंने यहाँ पर अल्फा ग्रेटर देन गामा है ना। तो ऑटोमेटिकली क्या प्रूव हो गया, this greater than this, this greater than this, तो alpha plus beta greater than equal to two. यही मुझे प्रूव करना था, अल्फा प्लस बीटा, ठीक है। बच्चों इसमें सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट जो है, ट्रायंगल इनइक्वालिटी तो सही है, लेकिन ये क्लिक करना काफी इंपॉर्टेंट है कि वन प्लस जेड टू जो है उसको अगर मैं minus one minus Z two लिखूं और फिर ट्रायंगल इनइक्वालिटी लगाऊं तो इतना साफ सुथरा टर्म बनाना, ठीक है ना, इतना साफ सुथरा टर्म बन रहा है, ठीक है। यही सबसे बड़ा कैच था। बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन, इफ फलाना ढिमकाना is zero then show that mod z is one. तो अपने को प्रूव करना है इस इक्वेशन के सारे रूट्स जो है उनका जो मैग्नीट्यूड है वो वन है। तो इसमें अपन कुछ कॉमन शॉमन सोचते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पर पहले दो टर्म है, उनमें अगर मैं जेड स्क्वायर आराम से दिख रहा है कॉमन है, कितना आएगा, आयोटा जेड प्लस वन आ रहा है, ठीक, और माइनस बच्चों यहाँ पर कितना आ रहा है, जेड माइनस आयोटा। मैंने ऐसे दो दो टर्म्स स्प्लिट कर लिए। बच्चों इसमें अगर मैं आयोटा कॉमन ले लूँ, है ना, मान लो मैंने आयोटा जेड स्क्वायर लिया कॉमन, यहाँ पर कितना आ जाएगा जेड। बच्चों वन बाय आयोटा कितना होता है, माइनस आयोटा, है ना। तो ये अगर आपको जल्दी से दिख जाए कि one by iota minus iota होता है, तो आराम से आप देख सकते हैं जेड माइनस आयोटा आपका कॉमन आ गया है। और अब आ रहा है iota z square minus one is zero. तो यहाँ से आपका जेड का वैल्यू या तो आयोटा आ रहा है या जेड स्क्वायर आपका वन बाय आयोटा आ रहा है। वन बाय आयोटा होता है माइनस आयोटा। एनीवेज अगर जेड स्क्वायर अगर आपका माइनस आयोटा आ रहा है तो जितने भी रूट्स हैं इस इक्वेशन के, आप देखें मॉड लेकर के दोनों तरफ, तो मॉड ऑफ जेड स्क्वायर कितना आ जाएगा, वन आ जाएगा। तो मॉड ऑफ जेड स्क्वायर अगर वन है तो मॉड ऑफ जेड का स्क्वायर वो कितना आएगा, वन। मॉड जेड पॉजिटिव होता है तो मॉड जेड कितना आ जाएगा, वन ही आएगा। तो क्योंकि स्क्वायर का मॉड अगर वन है तो नंबर, Complex नंबर का भी मॉड कितना आएगा, वन आएगा। हेंस प्रूफ्ड है ना, आयोटा का तो मॉड वन है ही।
बच्चों इंटरप्रेट द फॉलोइंग लोकस, बच्चों लोकाई जो है ना, प्लॉट करना, समझना कि कहाँ पर है, क्या स्केच बनेगा, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी iit ने ये पाई बाय फोर इस तरह के क्वेश्चंस पूछ रहे हैं iit वाले। पाई बाय फोर क्या होता है आपका, वो आपका आर्क लेंथ होता है, किस तरफ होता है वो आपको देखना पड़ेगा, मेजर है कि माइनर है। थ्री पाई बाय फोर भी आप उसी तरह से मेजर माइनर आपको इंटरप्रेट करना आना चाहिए। अभी मैंने सिंपल क्वेश्चन लिया है, दोबारा जब रिवाइज, रिवाइज एक बार और करेंगे ना, तब आपको मैं और डिफिकल्ट पाई बाय फोर वाला कराऊंगा। तो बच्चों आर्गुमेंट ऑफ जेड है ना, पहले एक बार बहुत सिंपल लोकस एक बार समझ लो। Argument of z minus a है ना, इज इक्वल टू मान लो आपको सिक्सटी दे रखा है, ए Complex number है आपको मान लो वन प्लस टू आयोटा दे रखा है ना। तो ओरिजिन शिफ्टिंग से देख लो कि आर्ग्यूमेंट ऑफ जेड सिक्सटी का मतलब क्या होता है। आर्ग्यूमेंट ऑफ जेड सिक्सटी का मतलब बहुत सिंपल एक रे होती है जिसका angle with positive x axis कितना होता है, सिक्सटी होता है। रीजन क्या है, व्हाट इज द रीजन, परिभाषा। अगर यहाँ पर कोई भी Complex number लिया इस रेखा पर, सॉरी रे पर, और वहां से अपन ने ये परपेंडिकुलर डाला और ये ऐसे करके दिया, तो इस पॉइंट को ओरिजिन से जोड़ने पर जो आपका वेक्टर बन रहा है उसका एंगल विद एक्स एक्सिस हमेशा क्या होगा, सिक्सटी होगा। यही डेफिनेशन होती है आर्ग्यूमेंट या एम्पलीट्यूड की, ठीक है। अच्छा, अगर z की जगह z माइनस ए हो जाएगा तो आपको ओरिजिन शिफ्टिंग आता ही, पॉइंट जीरो जीरो की जगह पॉइंट आपका जो ये है ये आपका a पर चला जाएगा। तो a पर चला जाएगा तो one comma two x one y two, और यहाँ से आप एक रे बना दो जो आपका सिक्सटी डिग्री बना रही हो हॉरिजॉन्टल लाइन के साथ, है ना। इसको आप लाइन की फॉर्म में लिख भी सकते हो, जैसे सिक्सटी है यहाँ पर, तो स्लोप कितना हो जाएगा, स्लोप आपका रूट थ्री हो जाएगा, और पॉइंट कितना हो जाएगा वन कॉमा टू, ठीक है। ये आपका लाइन का इक्वेशन आ गया। और बच्चों ये तो कंप्लीट लाइन है, इसमें आपको ये डिक्लेयर करना पड़ेगा कि मैं x का वैल्यू वन से बड़ा लूंगा तभी आपका रे आएगा, नहीं तो वो तो क्या है आपका वन ट्वेंटी को कॉरस्पॉन्ड करने लग जाएगा। ये वाले पॉइंट है ना कंप्लीट लाइन पे वन ट्वेंटी आ जाएगा। अच्छा, argument of z one minus argument of z two होता है, argument of z one by z two होता है। अच्छा तो जो नाइन्टी का मतलब क्या होता है, सेमी सर्कल होता है, मैं अभी आपको बताता हूँ, पर पहले अपन एक बार ये पॉइंट आइडेंटिफाई कर लें। ये जीरो कॉमा वन है, ये जीरो माइनस वन है, तो जीरो वन है ना, एक्स जीरो वाई वन ये point, x zero y minus one ये पॉइंट, और मैंने बना दिया ये सर्कल। अभी आपको एहसास हो जाएगा कि ये क्यों आया है ना, थोड़ा सा वक्त दो, है ना, क्योंकि मैंने आपको पढ़ाया अगर नहीं है तो फिर आ, समझाने में टाइम लगता है, ठीक है। आपने अगर लेक्चर अटेंड कर रखे हैं फिर कोई दिक्कत नहीं है, फिर तो आपको ये क्लास में कराया ही है। तो मान लो मेरा Complex number ये है, यहाँ पर ये मैंने ये बनाया, ये मैंने ये बनाया ऐसे, और एक्सटेंड ही कर दिया। तो z प्लस आयोटा जो है वो क्या है, z माइनस माइनस आयोटा, आ गया z माइनस माइनस आयोटा, और z माइनस माइनस आयोटा यानी कि ये वाले एंगल की बात चल रही है, और वो क्या है, z माइनस आयोटा यानी कि z माइनस, यानी कि इस वेक्टर की बात चल रही है। आगे और खिसका लो, यानी कि ये वाले एंगल की बात चल रही है। ऑफकोर्स ये नेगेटिव है और ये आराम से दिख रहा है पॉजिटिव है। तो ये एंगल 90 है ही क्योंकि मैंने बनाया है। ये एंगल आप ऐसे नंबर दे रहा हूँ बस, मान लो ये एंगल 60 है और ये एंगल माइनस थर्टी है, तो ये 30 हो जाएगा, ये 30 60 है तो ये 90 हो जाएगा, 90 आ गया। अब अपने को सोचना है कि पॉजिटिव नेगेटिव है ना, तो z प्लस आयोटा सही है, plus sixty minus minus thirty, sixty minus minus thirty कितना होता है, 90 होता है, बिल्कुल सही है। तो यानी कि मेरा आंसर हो जाएगा ये वाला पार्ट, ये पूरा पार्ट। और बच्चों अगर मैं इस लेफ्ट हाफ की बात करूं तो लेफ्ट हाफ में अगर मान लो मैंने पॉइंट ले लिया, ये वाला वेक्टर बनाया और ये वाला वेक्टर बनाया, ध्यान से देखना, तो z प्लस आयोटा यानी कि ये वाला, मैं इस एंगल की बात कर रहा हूँ, कुछ अंदाजा वो 120 की थोड़ी सी फील आई, 120 जैसा, और z माइनस आयोटा ये वाला है ना, तो ये, ये एंगल की बात कर रहे हैं, ये माइनस वन, माइनस वन फिफ्टी जैसा सोच सकते हो, है ना, माइनस वन फिफ्टी जैसा, ठीक है, ऐसा। तो 120 आ गया, 120 माइनस माइनस वन फिफ्टी जैसा, तो ये तो क्या आ गया, ये तो आ ही नहीं रहा, पाई बाई टू नहीं आ रहा, ये तो आपका थ्री पाई बाई टू आएगा बेसिकली ना, तो ये आपका ये वाला पार्ट नहीं आएगा, है ना, ठीक है बच्चों। तो लेफ्ट हाफ नहीं आएगा, केवल राइट हाफ आएगा, क्योंकि राइट हाफ में एंटी क्लॉकवाइज में आगे कौन है, एंटी क्लॉकवाइज में आगे कौन है, ये एंटी क्लॉकवाइज में आगे है, ठीक है। जबकि अगर अपन लेफ्ट हाफ देखें तो आपका ये एंटी क्लॉकवाइज में आगे है, लेकिन इतना आगे है ना, ये तो नहीं आ रहा है, ठीक है ना, this is not the answer, ठीक है ना, क्योंकि आप देखो यहाँ से ये गए अपन तो ये वाला एंगल बन रहा है, और यहाँ से अगर इधर गए तो ये 90 प्लस बन जाएगा, ठीक है ना, ये वाला एंगल 90 प्लस बन जाएगा, और मेजर अपन एंटी क्लॉकवाइज इस साइड से करेंगे ना, इस साइड से क्लॉकवाइज करेंगे। तो इसका आंसर बच्चों क्या है, इसका आंसर है right half of the circle, ये वाला पार्ट है ना, ये right half of the circle जो है ये आपका आंसर है। भाई नेक्स्ट इंटरप्रेट द लोकस, बच्चों ये मैंने बता ही दिया अभी आपको, है ना, कि आंसर आपका कितना आ जाएगा, एक्स थ्री वाई फोर, है ना, यहाँ से स्टार्ट होता हुआ, और हॉरिजॉन्टल के साथ एंगल क्या बनता हुआ, हॉरिजॉन्टल के साथ एंगल 60 बनता हुआ, तो लाइन या रे आएगी। और लिखने का तरीका मैंने बता ही दिया आपको, y minus four is equal to root three into x minus three, जिसमें एक्स आप थ्री से बड़ा ले लोगे तो ऑटोमेटिकली एक्स थ्री से बड़ा लोगे तो आपका ये ऑटोमेटिकली रे बन जाएगा। आप y less than, sorry y greater than four भी कर दोगे तो भी वही सेम इंटरप्रिटेशन निकलेगा, ठीक है, ठीक है भाई। तो याद रखना ये आपका एक हाफ ऑफ सर्कल आता है ना, semi circle, sorry one half of circle है ना, upper half, lower half, right half, left half, या आड़ा तिरछा हाफ, डिपेंडिंग अपॉन कि वो पॉइंट जो है वो कहाँ पर है। जैसे यहाँ पर zero one zero minus one था तो ये जीरो वन, ये जीरो माइनस वन है ना। ठीक है बच्चों, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम पे, है ना, बाय बाय।